नमस्कारम, मैं संजय पाल श्योराण आपका स्वागत कर रहा हूं। सेकंड ग्रेड के जो परीक्षाएं हुई हैं 2010 से लेकर फरवरी 2018 के बीच में आरपीएससी के द्वारा, उसमें हमने क्वेश्चनों को टॉपिक वाइज अरेंज करके अब तक दो वीडियो बना चुके हैं। यह तीसरा वीडियो है और फर्स्ट पेपर में आप बेहतरीन स्कोर करें, सफलता को प्राप्त करें, इसके लिए ये समझ विकसित होना कि पिछली परीक्षाओं में क्वेश्चनों का क्या ट्रेंड था, क्या क्वेश्चन पूछे गए थे, बहुत महत्वपूर्ण है। यह इस सीरीज़ का तीसरा वीडियो है। लगभग 50 महत्वपूर्ण प्रश्न इसमें हम चर्चा करेंगे। टॉपिक है आपका कृषक और जनजातीय आंदोलन। बिजोलिया किसान आंदोलन में साधु सीताराम दास, विजय सिंह पथिक, माणिक्यलाल वर्मा, नारायण जी पटेल आदि ने भाग लिया। सवाल ये था कि बिजोलिया किसान आंदोलन में किस किसने भाग लिया। इसी आंदोलन में जो धाकड़ जाति है वहाँ के किसान, उस जाति के किसान सर्वाधिक थे। इसका मतलब है कोई आंदोलन हो रहा है, किसान आंदोलन या जनजातीय आंदोलन, उसमें यदि कोई एक विशेष जाति की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण है तो वह सवाल परीक्षा में पूछा जा सकता है। 1913 में बिजोलिया किसान आंदोलन साधु सीताराम दास ने किया। अब यहाँ देखिए तिथि दी गई है, आंदोलन का नाम है और नेतृत्वकर्ता का नाम दिया गया है। शेखावाटी में ग्राम कटराथल में 25 अप्रैल 1934 ईस्वी में किशोरी देवी के नेतृत्व में हजारों जाट महिलाओं ने किसान आंदोलन में भाग लिया था। डूंग जी व जवाहर जी सीकर जिले के थे। अब देखिए रीट परीक्षा जो हुई उसमें ये पूछा गया था डूंग जी और जवाहर जी ने किस राज्य के किसान आंदोलन में भाग लिया। अब समझ रहे होंगे आप कि पिछले वर्षों के जो पेपर्स हैं पुराने, उनकी समझ विकसित होना कितनी महत्वपूर्ण है। ट्रेंच कमीशन जो है वो किससे संबंधित था? बेंगू किसान आंदोलन से। अब ट्रेंच कमीशन के अध्यक्ष कौन थे, ट्रेंच कमीशन में सदस्य कौन थे, ट्रेंच कमीशन ने कौन सी सिफारिशें की, ये सभी महत्वपूर्ण हो जाते हैं। 22 जून 1908 ईस्वी को चित्तौड़गढ़ में राशमी परगना स्थित मातृकुंडिया नामक स्थान पर जाट किसान आंदोलन प्रारंभ हुआ। यासिन खां ने मेव कृषक आंदोलन का नेतृत्व किया। नीमूचना अलवर दुखांत घटना कब हुई? 1925 ईस्वी में। चंवरीकर पुत्री के विवाह पर कर। एक ही आंदोलन के जो नेतृत्वकर्ता थे वो थे मोतीलाल तेजावत। 1921-22 में भील आंदोलन का नेतृत्व मोतीलाल तेजावत ने किया। संप सभा के संस्थापक गुरु गोविंद गिरी थे। इस वीडियो से पहले जैसे मैंने बताया, दो वीडियो अपलोड हो चुके हैं, आप उन्हें ज़रूर देखें। और इन वीडियो में हम जिन पीडीएफ के आधार पर आपको समझा रहे हैं वो पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी। लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहाँ आप हमारे टेलीग्राम चैनल को इंस्टॉल कर लें, टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाएं, वहाँ आपको पीडीएफ मिल जाएगी। और सेकंड ग्रेड का जो जीके पेपर है उससे संबंधित टेस्ट सीरीज भी जो है और नोट्स वो हम उपलब्ध करवा रहे हैं विद्यार्थियों को यश गुरु ऐप पर, आप उसे भी जाकर देख सकते हैं। आगे बात करें वो है प्रजामंडल आंदोलन और राजस्थान में स्वतंत्रता संग्राम से संबंधित महत्वपूर्ण अध्याय। सबसे पहले बात करें मेवाड़ प्रजामंडल, इसकी स्थापना हुई 1938 ईस्वी में। इसके प्रथम अध्यक्ष थे बलवंत सिंह मेहता। नैनूराम जो है वो बूंदी प्रजामंडल आंदोलन से संबंधित थे। फर्स्ट ग्रेड में पूछा गया ये सवाल था कि सीकर किसान आंदोलन से कौन सा, फर्स्ट ग्रेड नहीं, असिस्टेंट प्रोफेसर के राजस्थान जीके में पूछा गया था कि सीकर किसान आंदोलन से कौन संबंधित नहीं था और विकल्प में नैनूराम था, तो ये नहीं थे क्योंकि ये बूंदी से थे। जैसलमेर प्रजामंडल उससे संबंधित है मीठालाल व्यास। अलवर प्रजामंडल की स्थापना हुई वो 1938 ईस्वी में। बीकानेर प्रजामंडल की स्थापना 1936 में, जयपुर की 1931 में। त्रिलोकचंद माथुर द्वारा करौली प्रजामंडल की स्थापना 1938 ईस्वी में की गई। डूंगरपुर प्रजामंडल की स्थापना 1944 में और इसके प्रथम अध्यक्ष थे भोगीलाल पंड्या। कुछ किताबों में आप देखेंगे कि इनकी जो तिथियां हैं उनमें हो सकता है थोड़ा बहुत आपको मत विभिन्न दिखे या डिफरेंस दिखे। झालावाड़, झालावाड़ में का जो प्रजामंडल था उससे संबंधित थे कन्हैयालाल मित्तल, मांगीलाल भव्य, मकबूल आलम। ये किससे संबंधित थे? झालावाड़ प्रजामंडल थे। प्रजामंडल आंदोलन के दौरान जोधपुर जेल में अव्यवस्था व अन्याय के विरुद्ध भूख हड़ताल करने के कारण स्वास्थ्य खराब हो जाने के परिणाम स्वरूप 19 जून 1942 ईस्वी को बाल मुकुंद बिस्सा की मृत्यु हुई। इन्हें राजस्थान का जतिन दास भी कहते हैं। बीकानेर प्रजामंडल की स्थापना कलकत्ता में हुई। अब आप कमेंट करके बताइए, राजस्थान का दो प्रजामंडल और हैं जिनकी स्थापना उनके स्थान पर नहीं हुई है, वो कौन से हैं? जैसे एक तो है जैसलमेर और एक और प्रजामंडल है जिनकी स्थापना रेवाड़ी में हुई। अखिल भारतीय राज्य लोक परिषद का प्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ? बम्बई में। तरुण राजस्थान समाचार पत्र के संस्थापक जय नारायण व्यास। राजस्थान जाट क्षेत्रीय सभा की स्थापना 1931 में। महंत प्यारेलाल हत्याकांड से संबंधित थे केसरी सिंह बारठ, सोमदत्त लहरी, रामकरण। बीकानेर षड्यंत्र मुकदमा ये चला था स्वामी गोपाल दास, सत्यनारायण सर्राफ और बद्री प्रसाद इन पर। दिल्ली में राजपुताना मध्य भारत सभा की स्थापना हुई। वीर भारत सभा के संस्थापक केसरी सिंह बारहठ। अब यहाँ देखिए घटनाओं का कालक्रम। मानगढ़ पहाड़ी हत्याकांड 1913, नीमूचाना कांड 1925, चंडावल कांड 1945 और डाबरा कांड उन्नीस ये तिथियाँ तो मैंने यहाँ उल्लेखित कर दी है, बाकी आपको ये चार घटनाएँ ही दी थी और इनको क्रम से जताना था, कालक्रम, कौन सी घटना पहले घटी, कौन सी बाद में। राजस्थान के लौह पुरुष दामोदर लाल व्यास। उन्नीस सौ सत्तावन में जो क्रांति हुई राजस्थान में कितनी सैनिक छावनियाँ थी? सै छह सैनिक छावनियाँ थी। राजस्थान सेवा संघ का निर्माण 1919 में विजय सिंह पथिक, रामनारायण चौधरी व हरिभाई किंकर द्वारा वर्धा में किया गया। अजमेर से नवीन राजस्थान समाचार पत्र का प्रकाशन किया। इसके संस्थापक विजय सिंह पथिक थे और अजमेर जो है वो पत्रकारिता का प्रमुख केंद्र था। अब हम बात करें इतिहास विषय के अंतिम टॉपिक की और दो टॉपिक महत्वपूर्ण है इसमें, एक तो राजस्थान का एकीकरण और दूसरा है मध्यकाल एवं आधुनिक समय में महिलाओं की क्या भूमिका थी भारत के इतिहास में। सबसे पहले यदि गौर करें, शंकर राव देव समिति का गठन धौलपुर एवं भरतपुर राज्यों की जनता से यह राय जानने के लिए किया गया था कि वे राजस्थान अथवा उत्तर प्रदेश में से किसमें मिलना चाहते हैं। इस समिति में अध्यक्ष सहित कितने सदस्य थे? तीन सदस्य थे। इसका मतलब एक अध्यक्ष थे और दो इसके सदस्य थे। मत्स्य संघ में अलवर, धौलपुर, भरतपुर, करौली ये शामिल थे। मत्स्य संघ का वृहद राजस्थान में जो विलय हुआ वो 15 मई उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को। राजस्थान की सभी रियासतों को मिलाकर राजस्थान यूनियन के गठन हेतु 25-26 जून 1946 को राजपुताना, गुजरात व मालवा के नरेशों का सम्मेलन मेवाड़ महाराणा ने बुलाया। किस महाराणा ने? मेवाड़। राजस्थान स्थापना दिवस 30 मार्च। 1 नवंबर 1956 से पहले राजस्थान राज्य के प्रमुख राज प्रमुख के रूप में जाने जाते थे। उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में वृहद राजस्थान के प्रधानमंत्री हीरालाल शास्त्री थे। एक बात मैं पुनः कहूँगा, जब तक आपकी समझ पिछले वर्षों में जो पेपर्स हुए हैं उन पर नहीं बनेगी, तब तक आपकी तैयारी दिशाहीन रहेगी, भ्रमित रहेगी। कोल्हू के बैल की तरह आप निरंतर मेहनत करते रहें, आप जो पढ़ेंगे वो परीक्षा में नहीं आएगा। इसलिए ये जो वीडियो की श्रृंखला है, तीसरा ये वीडियो है, बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है कि पहले कौन-कौन से क्वेश्चन आए हैं, किस प्रकार से क्वेश्चन आए हैं, पाठ्यक्रम के किस बिंदु से, किस टॉपिक से क्या सवाल पूछा गया है, अब क्या सवाल पूछा जाएगा। यह समझ विकसित करना मुझे लगता है तैयारी के प्रथम चरण में ही आपको ये सारे काम करने चाहिए और उसके पश्चात आप अपने स्टडी मटेरियल पर जाएं, उसके बाद आप पढ़ें और फिर देखें, निश्चित रूप से आपको सफलता मिलेगी। 25 मार्च 1948 को संयुक्त राजस्थान में प्रतापगढ़ का विलय हुआ। स्वतंत्रता से पूर्व राजस्थान में कितनी रियासतें थीं? 19। सिरोही का राजस्थान में विलय दो चरणों में हुआ। अजमेर का राजस्थान में विलय 1956 में हुआ और वर्तमान राजस्थान के निर्माण की प्रक्रिया 1 नवंबर 1956 को पूर्ण हुई। कालीबाई, जो रास्तापाल हत्याकांड कह सकते हैं आप, वो उससे की रहने वाली थी कहाँ की? डूंगरपुर। डूंगरपुर जिले का स्थान है रास्तापाल। शेखावाटी की किशोरी देवी ने किसान आंदोलन का नेतृत्व किया। नारायणी देवी वर्मा उदयपुर प्रजामंडल आंदोलन से संबंधित महिला थी। यही नारायणी देवी वर्मा 1942 ईस्वी में जेल गई। 1944 ईस्वी में नारायणी देवी वर्मा ने भीलवाड़ा में महिला आश्रम की स्थापना की और नारायणी देवी वर्मा 1970 से लेकर 1976 तक राज्यसभा सदस्य भी रही। अंजना देवी चौधरी राजस्थान के स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान गिरफ्तार होने वाली राजस्थान की पहली महिला थी। तो ये था आपके लिए तीसरा वीडियो जो संबंधित था आपके पाठ्यक्रम के उन टॉपिक्स से जिनसे आरपीएससी ने क्वेश्चन पूछे हैं। वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। धन्यवाद।